अर्थेट जाओया तता पंतपरधान मोधी बोलता है कि मन की बात मधे साथियों, बीते दिनों इस संकट से निपटने के लिए मेरी अलग-लग सेक्टर्स के एक्सपर्स के साथ देशेजग्यों के साथ लंबी चर्चा हुई है हमारी फार्मा इंडिस्ट्री के लोग हो, वैक्शिन मेगनिफेक्चरर्स हो, आक्सिजन के प्रोडुक्शन से जुड़े लोग हो या फिर मेडिकल फिल्ड के जानकार उन्होंने अपने महतोपुन सुझाओ सरकार को दिये है इस समय हमें इस लड़ाई को जीतने के लिए एक्सपर्स और वेज्ञानिक सलहा को प्राथिक्ता देनी है राज सरकार के प्रयत्नों को आगे बढ़ाने में भारत सरकार पूरी शक्ति से जुटी हुई है राज सरकारे भी अपना दाईत्नों निभाने की पूरी कोशिश कर रही है साथियों कोरोना के खिलाब इस समय बहुत बड़ी लड़ाई देश के डॉक्टर और हेल्थ वरकर्स लड़ रहे है पिछले एक साल में उन्हें इस बिमारी को लेकर हर तरह के अनुभव भी हुए है हमारे साथ इस समय मुंबई से प्रसिद्ध डॉक्टर स्वशांग जोसी जुड रहे है डॉक्टर स्वशांग जी को कोरोना के इलाज और इस से जुड़ी रिसर्च का बहुत जमीनी अनुभव है वो इंडियन कॉलेज ऑफ फिजिशन्स के डीन भी रह चुके हैं आईए बात करते हैं डॉक्टर स्वशांग से नमस्कार डॉक्टर स्वशांग जी अभी कुछ दिन पहले ही मुझे आपसे बात करने का अउसर मिला था आपके विचारों की पष्टा मुझे बहुत अच्छी लगी थी मुझे लगा देश के सभी नागरिकों को आपके विचार जानने चाहिए जो बाते सुनने में आती है उसी को मैं एक सवाल के रुप में आपके सामने प्रस्थूत करता हूँ टर स्वशांग आप लोग इस समय दिन राग जीवन रक्षा के काम में लगे हुए हैं सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप सेकंड वेव के बारे में लोगों को बताएं मेडिकली ये कैसे अलग है और क्या-क्या सावधानी जरूरी है धन्यवाद सर ये दूसरी बाड़ आई है ये तेजी से आई है तो जितनी पहली बाड़ती उससे ये वाइरस ज्यादा तेज चल रहा है लेकिन अच्छी बात ये है कि उससे ज्यादा रफ्तार से रिकवरी भी है और मुक्तिवधर काफी कम है इसमें दो-तिन फरक है पहली तो ये युवावों में और बच्चों में भी थोड़ा दिखाई दे रहा है उसके जो लक्षण है पहले जैसे लक्षण थे सास चड़ना, सुका खासी आना, बुखाराना ये तो सब है पर उसके साथ थोड़ा गंद जाना, स्वात चला जाना ये भी है और लोग भुड़े भाईबीत होये, भाईबीत होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है 80-90 प्रतिशद लोगों में इसमें कोई भी लक्षण नहीं दिखाई देते हैं ये म्यूटेशन, म्यूटेशन जो बोलते हैं, कबरानी की बात नहीं है ये म्यूटेशन होते रहते हैं, जैसे हम कबरे बदलते हैं, वैसे वाईरस भी अपना रंग बदल रहा है और इसलिए बिल्कुल डरने की बात नहीं है और ये वेव पो हम पाल कर देंगे वेव आती जाती हैं, और ये वाईरस आते जाते रहता है तो ये ही अलग-अलग लक्षने हैं और मेडिकली हमको सतर करेना चाहिए एक 14 से 21 दिन का ये कोविड का टाइम टेफल है इसमें वैद्य की असला लेना चाहिए और डॉक्टर सजांक, बेरे लिए भी आपने जो एनालेसिस बताया बड़ा इंट्रेस्टिंग है मुझे कई चीछियां मिली है जिसमें ट्रिट्मेंट के बारे में भी लोगों की बहुत से आशंका है कुछ दवाओं की मांग बहुत ज़ादा है इसलिए मैं चाहता हूँ कि कोविड के ट्रिट्मेंट के बारे में भी आप लोगों को जुरूर बता है हा सर, क्लिनिकल ट्रिट्मेंट लोग बहुत देरी से चालू करते है और अपने आप बीमारी से दब जाएंगी ये भरोसे पे रहते हैं और मोबाइल पे आने वाले बातों पे भरोसा रखते हैं और अगर सरकारी दीव हुई सूचना का पालन करे तो ये कटनाई का सामना नहीं आता है तो कोविड में जो ट्रिट्मेंट क्लिनिकल प्रोटोकॉल है उसमें तीन प्रकार की तीवरता है हलका या माइल कोविड, मध्यम या मॉडरेट कोविड और तीवर कोविड जो सीवेर कोविड बोलते हैं इसके लिए हैं तो जो हलका कोविड है उसके लिए तो हम उक्सिजन का मॉनिटरिंग करते हैं पल्स का मॉनिटरिंग करते हैं उखार का मॉनिटरिंग करते हैं उखार बढ़ जाता है तो कभी-कभी Paracetamol जैसी दवाई का इस्तमाल करते है और अपने डॉक्टर से संपर करना चाहिए जो moderate COVID होता है मध्यम COVID होता है या तीवर COVID होता है तो वहिद्यक के अपने डॉक्टर के साथ संपर करना बहुत जरूरी है सही और सस्ती दवाई अवैलेबल है जिसमें steroid जो है जान बचा सकती है जो inhalers दे सकते हम tablet दे सकते हम और उसके साथ ही पराणवायू जो oxygen हो देना पड़ता है और इसके लिए छोटे-छोटे इलाज है लेकिन अकसर क्या हो रहा है कि एक नई experimental दवाई है जिसका नाम है Remdesivir ये दवाई से एक चीज़ जरूर होती है कि अस्पताल में 2-3 दिन कम रहना पड़ता है और clinical recovery में थोड़ी से उसकी एड़ होती है ये भी दवाई कम काम करती है जब पहले 19 दिन में दी जाती है और ये 5 दिन गिनी पड़ती है तो ये लोग जो धोड़ रहे Remdesivir की पीछे ये बिल्कुल धोड़ना नहीं चाहिए ये दवाई की थोड़ा काम है जिनको oxygen लगता है प्राणवाई oxygen लगता है जो हस्पताल में भरती होते है और डॉक्टर जब बताते तब ही लेना चाहिए तो ये बहुत जरूरी है सब लोगों को समझना हम प्राणायम करेंगे हमारे शरीर के जो लंग से उसको थोड़ा एक्सपांड करेंगे और जो हमारी खून पतली करने वाली जी injection आती है जिसको हम ही पैरिन बोलते ये छोटी छोटी दवाईये देंगे तो 98% लोग सर ठीक हो जाते है तो पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल वईद्य के सिल्ले से लेना बहुत जरूरी है और ये जो मंगी मंगी दवाई है उसके पीछे दोड़ने की कोई जरूरत नहीं है सर अपने पास अच्छे इलाज चालो है प्राणवाई ऑक्सीजन है वेंटिलेटर की भी सुहिया है सब कुछ है सर और कभी-कभी ये दवाई यदि मिल जाती है तो योग ये लोगों में ही देनी चाहिए तो इसके लिए बहुत ध्रम पैदा हो है और इसलिए ये स्पष्टिकरन देना चाहता हूं सर कि अपने पास वर्ल्ड की सबसे बेश्ट ट्रिट्मेंट अवेलेबल है आप देखेंगे कि भारत में सबसे अच्छा रिकवरी रेट है आप यदि कंपेर करेंगे यूरोप के लिए अमेरिके वही से भी हमारे हाँ के ट्रिट्मेंट प्रोटोकॉल से मरीज ठीक हो रहे सर डॉक्टर सेशांग आपका बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर सेशांग ने जो जानकरिया हमें दी वो बहुत जरूरी है और हम सब के काम आएगी साथियों मैं आप सबसे आगरह करता हूँ आपको अगर कोई भी जानकरी चाहिए हो कोई और आशंका हो तो सही सोर्च से ही जानकरी ले आपकी जो फैमिली डॉक्टर हो आसपास के जो डॉक्टर हो आप उनसे फोन से संपर्क करके सलहा लीजिए मैं देख रहा हूँ कि हमारे बहुत से डॉक्टर खुद भी जिम्मेदरी उठा रहे हैं कई डॉक्टर्स सोचल मीडिया के जरिये लोकों को जानकरी दे रहे हैं फोन पर वाटसेप पर भी कांसिलिंग कर रहे हैं कई हॉस्पिटल की वेब साइट हैं जहां जानकरीया भी उपलबते हैं और वहाँ आप डॉक्टर से परामस भी ले सकते हैं यह बहुत सरहानी है मेरे साथ स्रीनगर से डॉक्टर नावीद नजिर शा जुड़ रहे हैं डॉक्टर नावीद स्रीनगर के गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर है नावीद जी अपनी देखरेग में अनेकों कोरोना पेशन्स को ठीक कर चुके हैं और रमजान के इस पवित्र माह में डॉक्टर नावीद अपना कार्य भी निभा रहे हैं और उन्होंने हमसे बात्चीत के लिए समय भी निकाला है आईए उनी से बात करते हैं नावीद जी नमस्कार नमस्कार सर डॉक्टर नावीद मन की बात के हमारे सोताओं ने इस मुश्किल समय में पैनिक मैनेजमेंट का सवाल उठाया है आप अपने अनुबहों से उन्हें क्या जवाब देंगे देखे जब कोरोना शुरू हुआ तो रश्मीर में जो सबसे पहला हॉस्पिटल डिजिग्निट हुआ एज कोविड हॉस्पिटल वो हमारा सीरी हॉस्पिटल था जो मेडिकल कॉलेज के अंडर में आता है तो उस ताइम एक खोफ का माहौल था लोगों में तो था ही वो समझते थे शायद कोविड का इंफेक्शन किसी को हो जाता है तो एक डेथ सेंटेंस माना जाएगा यह और ऐसे ही जो हमारे हस्पिटलों में डॉक्टर, साहिवान या पैरेमेडिकल स्टाफ काम करते थे उन में भी एक खोफ का माहौल था कि हम इंपेशन को कैसे फेस करेंगे हमें इंफेक्शन होने का खत्रा रुमी है लेकिन जो ही टाइम गुजरा हमने भी देखा कि अगर पुरी तरीके से हम जो प्रिटेक्टिव गियर पहने और एहत्यादी तदाबीर जो है उन पर अमल करें तो हम भी सेफ रह सकते हैं और हमारा जो बाकी मस्ताफ है वो भी सेफ रह सकता है और आगे आगे जब भी हम देखते के तो ये मरीज जो कुछ लोग बिमार थे कुछ एस्मिटमेटिक थे यानि कि हमें कोई बिमारी के कोई लक्षन नहीं थे हमने देखा कि करीब करीब 95% से ज़्यादा जो मरीज हैं वो खुद विदाउट इनी मेडिकेशन भी ठीक हो जाते हैं तो वक्त जैसे गुजरता गया तो लोगों में जो कोरोना का एक डर था वो बहुत कम हो गया आज की बात जो हम ये सेकंड वेव जो इस टाइम हमारी आई है इस कोरोना में इस टाइम भी हमें पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है इस मौके पे भी हम अगर जो protective measures हैं, जो SOPs हैं, अगर उन पे हम अमल करेंगे, जैसे मास्क पहनना, hand sanitizer का यूज करना, इसकी अलावा physical distance maintain करना या social gatherings हम अवाइड करें, तो हम अपना रोज मर्रा का काम भी बखु भी दिवा सकते हैं और इस दिमारी से protection भी पा सकते हैं. डॉक्टर नावी, वैक्सिन को लेकर भी लोगों के कई सारे सवाल हैं, जैसे कि वैक्सिन से कितनी सुरुक्षा मिलेगी, वैक्सिन के बाद कितना आस्वस्त रह सकते हैं, आप कुछ बात इसमें बताएं तो सुरुताओं को बहुत लाब होगा. जब कोरोना का infection सामने आया, तब से आज तक हमारे पास भी COVID-19 के अगेनेस्ट कोई effective treatment अवैलबल नहीं है, तो हम इस बिमारी को fight दो ही.